नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। फ्रेंड्स, अभी लास्ट वीक 30 मार्च को राज्यसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा था कि यूजीसी प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के पदों को सृजन करने के बारे में सोच रही है, जिसके चलते विश्वविद्यालय और डिग्री कॉलेजों में प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के पदों पर नियुक्ति के लिए पीएचडी और जो नेट की अनिवार्यता है उसको खत्म किया जा सकता है। हालांकि यूजीसी ने अभी इस पर कोई भी फैसला नहीं लिया है, लेकिन अगर सूत्रों की माने तो यूजीसी का कहना है कि इस प्रक्रिया में कुछ महीनों का वक्त अभी लग सकता है और यूजीसी उसके ऊपर अलग-अलग एक्सपर्ट से विचार विमर्श कर रही है और बहुत जल्द इसके लिए कमेटी का या समिति का गठन किया जाएगा। ये समिति सभी पहलुओं पर, चाहे वो सकारात्मक पहलू हो, नकारात्मक पहलू हो, और इसके मेरिट्स और डिमेरिट्स हैं, उन सभी पे चर्चा करने के बाद जो है इसकी सिफारिशों का ड्राफ्ट, एक जो ड्राफ्ट है उसको तैयार करेगी। उसके बाद इस ड्राफ्ट को यूजीसी की बैठक में रखा जाएगा और उसके बाद फिर यूजीसी इस ड्राफ्ट को फीडबैक के लिए, सभी पक्षों के फीडबैक के लिए अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर डालेगी। सभी तरह के फीडबैक मिलने के बाद यूजीसी इसको मंजूरी दे देगी। अंत में यूजीसी की मंजूरी मिलने के बाद इसको शिक्षा मंत्रालय के पास मंजूरी के लिए भेजा जाएगा, लेकिन इस प्रक्रिया को पूरा होने में अभी कुछ महीनों का वक्त लगना तय है। और यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के जो स्वीकृत पद है उन पदों को भी ये प्रभावित ना करे, यानी कि जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पद है या जो पीएचडी और नेट की जो अनिवार्यता जिन पदों के लिए है उन पदों को भी ये किसी तरह भी प्रभावित ना करे, ऐसी संभावना की जो है तलाश की जा रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस है क्या और विश्वविद्यालय और कॉलेजों में इनकी ज़रूरत क्यों है। तो पहला सवाल कि प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस क्या है। फ्रेंड्स, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज और कंपनी में बहुत सारे प्रोफेशनल ऐसे होते हैं जो अपने कई सालों के एक्सपीरियंस को, कई सालों के अपने तजुर्बे को हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में जो है वो स्टूडेंट के साथ शेयर करना चाहते हैं, लेकिन उनको स्टूडेंट्स के साथ अपने उस एक्सपीरियंस को शेयर करने में बहुत कम ही ऐसा मौका मिलता है। आ, और दूसरा सवाल जो आपके दिमाग में चल रहा होगा, आप पूछना चाह रहे होंगे कि इसकी ज़रूरत यूनिवर्सिटी या कॉलेजेस में क्यों है। एक्चुअली फ्रेंड्स, इस पहल में जितने भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उनके बीच और इंडस्ट्रीज़ या उद्योगों के बीच में एक जो गैप या अंतराल जो उभर कर सामने आया है, उस गैप को दूर करने के लिए और विद्यार्थियों का या स्टूडेंट्स का जो है व्यवहारिक ज्ञान के साथ साथ उनको जो प्रैक्टिकल नॉलेज है उनकी, उसके पाठ्यक्रम को और समृद्ध बनाने के लिए, सुदृढ़ बनाने के लिए और छात्रों को रोजगार दिलाने में इससे काफ़ी मदद मिलेगी, ऐसा यूजीसी का मानना है। और इस तरह के जितने भी जो प्रोविज़न है प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के, वो आईआईटी जैसे इंस्टीट्यूशन में पहले से मौजूद है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप ugc net की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप पेपर वन के लिए और पॉलिटिकल साइंस के लिए मेरे साथ जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आपको सभी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हो तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फ्रेंड्स, अगर आपके इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा, मैं आपके हर सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।